हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल English Lovers पे। मेरा नाम है सत्येंद्र सिंह और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में। आज है हमारी क्लास नंबर फोर और हम क्या सीख रहे हैं यहाँ पे, हम बिल्कुल बेसिक लेवल से English स्पीकिंग का जो ये कोर्स है इसको कर रहे हैं। आज हमारी फोर्थ क्लास है जिसमें भी हम बिल्कुल बेसिक से सीखेंगे, तभी आप English बोल पाओगे। और अब पक्की बात है कि बोल उठेगा इंडिया, ठीक है। तो जिसको भी English सीखनी है, मेरा पूरा विश्वास है कि आज की ये वीडियो भी आपके उतनी ही काम आने वाली है जितनी कि आपने इससे पिछली वीडियोस को देखा है और पसंद किया है, प्यार दिया है, उसके लिए शुक्रिया। तो गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। आ, अरे कहाँ कहाँ से जुड़ गए हैं भैया? अरे बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। चलिए मैं नाम लेता हूँ थोड़े बहुत लोगों के, ठीक है। प्राची है, अनन्या है और उड़ीसा से जुड़ गए हैं, सूरत से क्रेजी लाइफ हैं। Good evening Sunil, Satish, Shreyansh, Ishant, Yahiya, Kaleem Khan, Pooja, Goji Funtube, Mohammad Mosim, short video, Fareen. Okay, कहाँ कहाँ से? आसाम से गौरव, अरे ये तो रोज ही जुड़ता है, अच्छी बात है भाई। चांदपुर से, कौशाली से, एमपी से, नेपाल से, बहुत अच्छा। रांची, ढाका, अरे वाह, बांग्लादेश से भी जुड़े हुए हैं लोग, बड़ा अच्छा लग रहा है। बद्दी से और बड़े फास्ट फास्ट नाम जा रहे हैं। मुंबई से, ओके, आमची मुंबई, तो चांदपुर, मुंबई, आसाम, ये तो फिर से रिपीट हो रहे हैं। सऊदी अरब से, चलिए बहुत बढ़िया। हरिद्वार से, जय गंगे, राम राम, ठीक है। तो औदरम, मुंबई, फतेहाबाद, फर्रुखाबाद, हरियाणा, झारखंड, बिहार, नेपाल, राजस्थान, पाकिस्तान, बेंगलुरु, कर्नाटका, झारखंड, सऊदी अरेबिया, पाकिस्तान। चलिए बड़ा अच्छा लग रहा है दोस्तों, इधर उधर से आप बहुत अलग-अलग देशों से भी जुड़े हुए हैं, तो स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल पे। जल्दी से अटेंडेंस लगा दीजिए, लाइक कर दीजिए आप सभी, ताकि आप जैसे बाकी के स्टूडेंट्स को भी पता चल जाए कि क्लास जो है वो शुरू हो चुकी है, ठीक है। चलिए बड़ा अच्छा लग रहा है। तो नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, वड़क्कम, केम छो, राम राम। तो जो भी मेरा अभिवादन जितने मुझे आते हैं मैंने गिना दिए, ठीक है, खड़ी खंबा, तो जो भी है आप स्वीकार कर लीजिए। मैं तो बस हाथ जोड़कर आप सबके प्यार को धन्यवाद दे सकता हूँ, है ना, और क्या कहूँ। जम्मू कश्मीर से लेके कन्याकुमारी, इधर से उधर, नॉर्थ ईस्ट से पूरा आ, सब कवर हो गया। चलिए बड़ा अच्छा लग रहा है दोस्तों, लाइक कर दीजिए जल्दी से, जो भी अभी आ गए हैं एक बार लाइक कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज हम शुरू करते हैं हमारी पहली क्लास।
जो कि हमें क्या बताने जा रही है? हमें बताने जा रही है बिल्कुल Basic, बिल्कुल ही Basic. तो हमने प्रेजेंट टेंस तो कर लिया था, प्रेजेंट टेंस के जो कॉम्बिनेशन बनते हैं यानी कि वर्तमान काल के, वो हमने कर लिए थे। अब कई बार हमें जब पुरानी बातों की याद आती है, हम कहते हैं कि यार मैं वहां था, यार मेरा दिमाग ठीक नहीं था, मेरा मूड ठीक नहीं था, मैं तो घर पे था, मैं तो ऑफिस में था, ठीक है, मैं बीमार था। तो इन सब चीजों को English में आप कैसे बताएंगे? तो सबसे पहले आपको बिल्कुल शुरुआत से यानी जीरो लेवल से सीखने की और समझने की जरूरत है कि ये सेंटेंस बनेंगे कैसे। पहले आपको शुरुआत सीखनी होगी, तो हम शुरुआत पे फोकस करेंगे और बाकी के जो सेंटेंस हैं वो आप खुद ही बनाने लग जाएंगे। तो सबसे पहले ये most useful daily use words हैं, इनके बिना अगर आपको लगता है काम चल जाएगा, बिल्कुल भी नहीं चलने वाला। तो जैसे ये सिंपल है, सबको पता होगा कि मैं का मतलब होता है English में आई, आई, इसको आई नहीं बोलते, आई ये होती है आंख, ये होता है आई, ठीक है, आई बोलेंगे मैं। फिर था यानी वॉज, इसको वाज नहीं बोलते, इसको बोलते हैं वॉज, ठीक है, ऐसे वॉज, ठीक है, ध्यान से, ये प्रोनाउंसिएशन जो है ना English में बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो शुरुआत में आप कोई भी नया वर्ड सीखते हैं, कोशिश करो कि उसकी प्रोनाउंसिएशन भी आप शुरुआत से ही सही सीखो, ताकि आप गलत English की तरफ कभी जाएं ही नहीं, ठीक है। तो जय श्री कृष्णा, राम राम, जो भी हैं अभी यहाँ पे आ जाओ, काम भी करना है ना। चलिए, और लाइक नहीं किया भैया आप सबने, सभी लाइक तो कर दो यार, कोई पैसे थोड़ा ना लगते हैं, यही मेरी गुरु दक्षिणा है, यही आप लोगों की अटेंडेंस है और प्यार है, ठीक है। जल्दी से लाइक कर दो जो भी आ गए हैं। तो दोस्तों I was, इसका मतलब बनता है आपकी भाषा में कि भाई मैं ये था, मैं डैश था, ये हिंदी में आपकी उर्दू में बन गया। अब इसको English में अगर हम बनाएं तो ये क्या कॉम्बिनेशन बनता है, I was यानी कि मैं था, और मैं क्या था ये आपको खाली स्थान में भरना है। तो कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, स्ट्रक्चर ऐसे ही बनेगा। जैसे मैं बीमार था, बताना पड़ता है ना आपको कि कल आप क्यों नहीं आए, तो आप कहते हो मैं बीमार था। आपने बताया मैं बीमार था, I was, तो ये कॉम्बिनेशन सेम रहेगा, और बीमार की English होती है सिक, तो आपका सेंटेंस बन गया I was sick, मैं बीमार था। क्लियर है? क्लियर? वेरी गुड। लाइक कर दिया उनके लिए मेरी तरफ से डबल थम्स अप, ठीक है। जो मुझे दिल से चाहते हैं, प्यार करते हैं, जुड़े हुए हैं बहुत टाइम से, ठीक है। आप सभी की बदौलत आज हमारा चैनल दो साल के अंदर अंदर 2.7 मिलियन तक पहुंच गया है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है, बड़ी उपलब्धि है, आप सबकी उपलब्धि है। तो thanks to you all and congratulations to all of you, ठीक है। चलिए सेकंड है मैं जगा हुआ था। तो जगा होना, इसकी English क्या होती है दोस्तों, आप में से पता है उनको जल्दी बताइए, इसकी English आप क्या बनाएंगे। मैं जगा हुआ था, कहना पड़ता है ना कि यार तेरा जब कल कॉल आया ना, मैं जगा हुआ था लेकिन मैंने जानबूझ के नहीं उठाया। क्यों? मस्ती में, मस्ती में भाई। बताइए, बताइए जल्दी से। I was, I was very good. नहीं नहीं आदित्य, वेकअप नहीं आएगा। वेकअप का मतलब होता है जागना, लेकिन जो जागृत अवस्था होती है, जब आप जगे हुए होते हैं, उसे बोला जाता है अवेक। तो आप क्या कहेंगे? मैं जगा हुआ था, आई वाज अवेक, सिंपल, ठीक है। और मैं सोया हुआ था, मैं सोया हुआ था, उसकी English आप जल्दी से कमेंट्स में लिखिए और ये हम आगे करने वाले हैं। ये मैंने लिखा है आप लोगों को, ठीक है। मैं बाजार में था, कोई पूछता है भाई कहां था, आप कहते हो मैं बाजार में था, तो ये बदलेगा बस। मैं था का कॉम्बिनेशन बनता है I was, और कहां था? बाजार में, यानी कि in the market, in the market. अब आप कहना चाहते हो कि भैया मैं तो तैयार था, तुमने लेट करवाया कल। आप कह रहे हो मैं तैयार था। जल्दी से बताओ इसकी English क्या बनेगी? मैं तैयार था, मैं तैयार था, जल्दी बताओ। क्लास कितने बजे शुरू होती है अंजलि जी? नौ बजे शुरू होती है, ठीक है। और अब तक लाइक नहीं किया है सबने, बहुत बच्चे बचे हुए हैं अब भी। एक तो आसपास आपकी कोई बैठा हो ना, उसको ऐसे कोनी मारो, उसको कौन हो गया यार लाइक करना। देखो जब हम लाइक करते हैं क्या होता है, वीडियो की नोटिफिकेशन कई और आप जैसे दोस्तों के पास जाती है, तो आपके साथ साथ वो भी सीखेंगे, आगे बढ़ेगा इंडिया, तभी तो क्या होगा, हम सब सीखेंगे, है ना। तो सबका विकास, सबका साथ, सबका विकास, ये at least as a teacher मैं तो कह सकता हूं, हम करते हैं ये। तो मैं तैयार था, I was, ये तो रहेगा हमारा, ये कॉम्बिनेशन है, मैं ये था, तो मैं तैयार था, I was क्या आएगा, रेडी, मैं तैयार था। तो ये तो आपने बता दिया था दोस्तों कि मैं जगा हुआ था। मैं सोया हुआ था के लिए वर्ड होता है सोए होना, यानी कि अस्लीप। आप कहना चाहते हो कि मैं सोया हुआ था, आप कहेंगे I was asleep. क्या कहेंगे? I was asleep, ठीक है। तो ध्यान से, प्रोनाउंसिएशन बहुत जरूरी है दोस्तों। चलिए मैं आपको एक बार दिखा दूं आगे, मैंने आपके लिए क्विज रखी है, ये क्विज रखी है, ठीक है, लास्ट में तो क्विज भी करेंगे अपन।
ठीक है, चलिए, तो टेंशन नहीं लेने का, अपने पास बहुत टाइम है, अच्छे से पढ़ेंगे और फिर प्रैक्टिस भी करेंगे, ऐसे भी प्रैक्टिस करते रहेंगे अपन। अब अगर हमें किसी तीसरे इंसान के बारे में बात करनी हो जो कि एक है, तो लड़का है तो उसके लिए लगता है ही, क्या लगेगा? ही लगेगा। वह यानी कि लड़का है ही लगेगा, और वह यानी कि लड़की है तो हम शी लगा देंगे, बस। ठीक है, बस हमें तो पता है ना लड़के की बात कर रहे हैं या लड़की की, तभी हम ही या शी लगाएँगे। और था या थी वो लड़की के अकॉर्डिंग है, लड़की है तो आ जाएगा थी, और लड़का है तो क्या आ जाएगा था। उसका English में बनता है वॉज, क्या बनेगा? वॉज। ठीक है, अब वह ये था या थी, तो इसका English बनेगा ही या she was dash, और इस डैश में हम भरने वाले हैं कुछ इंटरेस्टिंग चीजें। क्या? जैसे वह बहुत खुश था, तो बहुत खुश को हमने लिखना है अब बिल्कुल ही और she was के लास्ट में। तो था यानी कि लड़का है तो मैंने ही लगा दिया। He was क्या था? बहुत खुश यानी कि वेरी हैप्पी, वेरी हैप्पी। अब दोस्तों मुझे बताइए कि मैं जैसे वीडियो के बीच में, हर वीडियो के बीच में कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग आप लोगों को बताता रहता हूं, तो वेरी हैप्पी को English में क्या बोलते हैं जल्दी बताओ, एक वर्ड दे दो इसके लिए। वेरी हैप्पी को अगर आपने एक वर्ड में बताना हो क्या बताओगे, जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। हम नई नई चीजें सीखने वाले हैं, यानी Basic English के साथ साथ एडवांस English भी सीख रहे हैं। जल्दी बताओ क्या आएगा, जल्दी बताओ। अरे प्रणाम प्रणाम, नहीं नहीं, एक वर्ड बताओ, वन वर्ड किसके लिए? बहुत खुश, वेरी हैप्पी के लिए क्या शब्द आना चाहिए, बताओ ईमानदारी से। और लाइक कर दो भाई, काहे के कंजूस बने बैठे हो? हाँ बड़े कंजूस हो यार, लाइक नहीं कर रहे हो। लाइक कर दो, जो भी लाइव आ गया है जल्दी से लाइक करो, और जो बाद में देख रहे हैं वो भी कर दीजिए। मेहनत कर रहे हैं, अच्छी लगे तो लाइक दस बार कर दो, है ना, शेयर भी कर दो, और थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक तो कर ही दो, है ना। चलिए, नहीं दोस्तों, बहुत अगर कोई खुश होता है उसको English में हम कहते हैं इलेटेड। क्या बोलते हैं दोस्तों? इलेटेड। तो क्या आपकी वोकैब इंप्रूव हो रही है? Basic के साथ साथ क्या आप एडवांस भी सीख रहे हो? हाँ भाई हाँ, तो सीखते रहो ना, मना किसने किया है। अब वह कल बीमार थी, जल्दी से इसका बनाइए, वह कल बीमार थी। बिजी डी के हंस रहा है, बिजी डी के हंस रहा है, क्यों हंस रहा है? आप कौन कौन से दिन लाइव आते हो? दिनेश, हम आते हैं सोमवार को, बुधवार को और शुक्रवार को, यानी कि आज फ्राइडे। बहुत खुश, बहुत खुश।
कुछ कुछ लोग ठीक हैं, हाँ हाँ सही जा रहे हैं, सही जा रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल, कोशिश करते रहो। वह, अरे English सीखना है तो सीखते रहो ना, मैं तो आया आता ही आपके लिए हूँ। क्या बोला है? वह कल बीमार थी, लड़की है तो आप शी लगा ही दो पहले, और वो थी तो थी तो भैया वॉज आ जाएगा। तो अब वो क्या थी, अब हम देखेंगे वो क्या थी। वो कल बीमार थी, she was sick. कब थी बीमार? यस्टरडे, यानी यस्टरडे। दोस्तों अब एक और इंटरेस्टिंग चीज, जो बीत गया कल उसको हमने बोल दिया यस्टरडे, लेकिन उससे पहले वाला दिन यानी बीता हुआ परसों, उसको English में क्या बोलेंगे? जल्दी बताओ। एक चीज और सीखते हैं ना, मुझे हर चीज के साथ नया कुछ सिखाने में बड़ा आनंद आता है कसम से, ठीक है, ताकि आप लोगों को ये ना लगे कि सिंपल सिंपल सर ने पढ़ा दिया Basic, एडवांस करवा ही नहीं रहे। अरे भैया साथ साथ लपेटेंगे सब कुछ। बताओ, डे बिफोर यस्टरडे भी बोला जाता है और एक और शब्द है मॉडर्न English का, वो भी बोला जाता है। मैंने अपनी शॉर्ट्स में बताया है, देखते नहीं हो मेरी शॉर्ट्स को, देखा करो यार, मेहनत करता हूँ, है ना। बताओ क्या बनेगा। शुरुआत के कैसे सीख सकते हैं? पीयूष जोश, यहाँ से सीखो भाई, ये मैं हमेशा Basic से ही सिखाता हूँ, आप जैसों के लिए ही मैं एक टीचर बना हूँ भाई। मेरे मेरे को ही बड़ी दिक्कत आती थी English सीखने में, है ना, तभी मैं आप सबके लिए लेकर आया हूँ। तो दोस्तों यस्टरडे तो हो गया कल बीता हुआ, परसों यानी कल से भी पिछला दिन, उसे हम बोलते हैं डे बिफोर यस्टरडे, या मॉडर्न English में आप इसे कह सकते हैं एर यस्टरडे, एर यस्टरडे। तो अगर आपने ये चीज पहली बार सीखी हो तो लाइक और शेयर बिना कहे कर दीजिएगा, ठीक है। नई चीज सीखने को मिली है कि जो परसों बीता हुआ जो कल है उसको हम यस्टरडे बोलेंगे, तो उससे पहले वाले दिन को एर यस्टरडे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब वह मेरे साथ थी, कोई डाउट करता है कहाँ थी कल, आप कहते हो भाई मेरे साथ थी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है, भड़क नहीं करनी। तो शी क्योंकि थी लड़की है तो वाज थी के लिए she was क्या थी, मेरे साथ यानी कि विद मी। वह अमित के साथ थी, she was with Amit. वह सुमित के साथ थी, she was with Sumit. तो जिसके भी साथ थी भाई नाम बता दो और पंगे में ना पड़ो। अब नेक्स्ट है वह ऑफिस में था, इसकी English बताइए जल्दी से क्या बनेगी। वह ऑफिस में था, नेक्स्ट बना दिया है, चेक करो प्लीज मिस्टर विशु, जल्दी करेंगे भैया, मैं थोड़ा पढ़ाने में बिजी हो जाता हूं, क्या करूं यार, एक ही इंसान हूं, दो ही आँखें हैं, दो यहाँ पे होती दो यहाँ होती तो मजा आ जाता काश।
चलिए, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। रवि केवत ने सबसे पहले लिखा है, मंजू जी ने लिख दिया, क्रेजी लाइफ ने लिख दिया, आदित्य ने, रिया ने, मोहम्मद लुकमान अली ने, शिवानी गौतम ने, राजू संतोष पंजाबी, धान आर्ट, अमित रॉय, <laughs> मतलब मैंने कई नाम ले दिए, जिसको समझ में आया वो पकड़ लेना, ठीक है। तो वह ऑफिस में था, ही वाज, वह यानी कि लड़का है तो ही लग जाएगा, था तो वह था के लिए ही वॉज कॉम्बिनेशन है। ही वॉज कहां? ऑफिस में, he was in the office. समझ में आया? कुछ मजा आ रहा है सीखने में? आ रहा है ना? मेरे साथ मजा ही आता है, ठीक है, सबको मजा आता है, सब यही कहते हैं। और आप सारे मतलब लाइक करते रहते हो, पार्टिसिपेट करते रहते हो, तो मुझे भी मजा आता है। चलिए अब दोस्तों, जो सामने वाला होता है उसको हम English में या तो बोलते हैं आप, या हम बोलते हैं तुम। और हमारे हरियाणा में क्या बोलते हैं? तू। हरियाणवी जो लोग होते हैं ना, हमारी जो बोली है आपको लगती है लठमार बोली कि ये लड़ाई करने वाला है, लेकिन हम प्यार में बोलते हैं भाई तू कितका है, ठीक है। अगले वाले को लगेगा how dare you talk to me like that, कि ऐसे बदतमीजी से कैसे बात कर रहे हो, लेकिन हम प्यार से बात करते हैं, ठीक है। तो आप कहिए या तुम कहिए, English में इसका एक ही मतलब है यू। क्या मतलब है? यू, ठीक है। इसीलिए हम हरियाणा वाले थोड़े से अंग्रेजी में हमारा हाथ तंग है, क्योंकि हमारा जो तू तड़ाक है ना, उसके लिए हमें पता ही नहीं क्या बोला जाता है। फिर थे तो एक हो या एक से ज्यादा हो, थे के लिए हमारे पास वर्ड है व, और यू के साथ वर का कॉम्बिनेशन कैसे बनेगा? आप या तुम ये थे कि यू आर दिस, और यहां पे क्या आएगा? यू वर, यानी आप थे भाई। और क्या थे अब देखते हैं। आप सही थे, आप सही थे। बहुत बार कहते हैं कि यार तुम सही थे यार, यार तू ठीक कहता भाई, है ना। हम तो हरियाणवी में कहते हैं भाई तू ठीक कहता। तो आप सही थे, यू वर सही थे तो राइट, और आप गलत थे तो, तो क्या बनेगा? आप गलत थे। इसकी English पता है ना सबको? जल्दी बना दो भाई, बना दो, अरे बना दो यार। देखिए नेपाल से भी लोग आ गए हैं, पहाड़ों से उठ उठ के लोग आ रहे हैं और आप सब सोए हो, जल्दी बनाओ। आप गलत थे, इसकी English बनाइएगा, बनाओ बनाओ। वेरी गुड, बहुत सही। तो आप सही थे, यू आर राइट, आप गलत थे, यू आर रॉन्ग, सिंपल। अब आप कहते हो तुम अच्छे विद्यार्थी थे, यानी स्टूडेंट, कि यार तुम विद्यार्थी यानी स्टूडेंट तो अच्छे थे। इसकी English क्या बनेगी? जल्दी से बनाइए, क्या बनेगी?
जल्दी जल्दी जल्दी। अरे वाह, बिल्कुल सही। तुम अच्छे विद्यार्थी थे, you were a good good student. और आप सभी अच्छे विद्यार्थी हो, you all are good students, ठीक है। तो मेरी तरफ से आप सबके लिए double likes, double thumbs up, okay, bottoms up, कुछ और मत समझना, ठीक है। फिर तुम अनुपस्थित थे, अनुपस्थित होता है गैर हाजिर थे, ठीक है। तुम गैर हाजिर थे या अनुपस्थित थे, इसका क्या बनेगा जल्दी से बताओ। You were, ये कॉम्बिनेशन तो सेम रहेगा हमारा। एब्सेंट, अनुपस्थित थे यानी गैर हाजिर थे, आप नहीं आए थे। लेकिन अगर आप हाजिर थे उसकी English क्या होगी जल्दी से बताओ कि तुम हाजिर थे, तुम मौजूद थे, बताइए। तुम वहां मौजूद थे, ये तो सबको समझ आ जाएगा ना। जल्दी से इसकी English बताओ क्या बनेगी कि तुम वहां मौजूद थे। जल्दी जल्दी, बहुत बढ़िया, हाँ जी बिल्कुल सही। तो तुम यानी कि यू, थे यानी कि वर, और मौजूद यानी कि present, you are present there, वहां कि भाई तुम वहां मौजूद थे उस टाइम पे, झूठ नहीं बोलने का, पकड़ लेंगे, ठीक है। अब आप एक सैनिक थे, आप किसी को कह रहे हो कि भैया आप एक सैनिक थे, सैनिक यानी कि हाँ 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 हाँ, जल्दी English में लिखो इसे तब मजा आएगा। और लिखते लिखते जो भी नया आया है और जिसने लाइक नहीं किया है, एक बार जल्दी से ये थम्स अप वाले अंगूठे पे निशान लगा दो, जल्दी लाइक कर दो, है ना। चलिए बहुत बढ़िया, very good very good. You were a, you were, you were a soldier. Soldier यानी कि सैनिक, सैनिक, डिशुम डिशुम वाला। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आ गए हैं हम। जब हम, हम बात करते हैं हमारी, यानी कि हम एक से ज्यादा, अकेले के लिए आए और एक से ज्यादा हो तो हम आ जाता है। तो हम के लिए English में हम सब्जेक्ट जो लेते हैं वो सब्जेक्ट क्या है, वी है। और पास्ट की बात करें तो हम क्योंकि एक से ज्यादा हैं तो उसके लिए क्या लगाते हैं, थे।
और उसकी English क्या होती है? वर। तो ये कॉम्बिनेशन क्या बन जाएगा कि हम ये थे, यानी कि we were this. और ये फिल इन द ब्लैंक्स में कई चीजें आ सकती हैं, जैसे हम शादीशुदा थे। शादीशुदा क्या होता है? जो लोग मैरिड होते हैं, है कि नहीं? तो शादीशुदा, हम शादीशुदा थे, we were married, ठीक है, we were married. अब आपके लिए एक बड़ा प्यारा सा सवाल आया है, हम मजबूर थे। मजबूर, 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 बताइए क्या बनेगा? हम मजबूर थे। अरे भूटान से जुड़ गए हैं Bunty Suthar, thank you, you are a real soldier, I like it. दोस्तों बताओ जल्दी से क्या बनेगा? हम मजबूर थे, मजबूर की English क्या होती है? सोचो सोचो, दिमाग पर जोर डालो, सुना होगा कहीं तो सुना होगा, है ना, सुना जरूर होगा आपने। वेरी गुड। देखिए जो भी मेरे पुराने स्टूडेंट हैं सबका आंसर अचानक से निकल के आता है, क्योंकि ये चीजें मैं बीच-बीच में जानबूझ के बताता हूं ताकि आपकी वोकैबुलरी इंप्रूव होती रहे, डेली यूज के वर्ड्स की आपको कभी कमी ना आए। चलिए, तो हम मजबूर थे, हम यानी कि वी, थे यानी कि वर, और मजबूर की English होती है हेल्पलेस। क्या होगी? हेल्पलेस, ठीक है, we were helpless कि हम मजबूर थे। जैसे मैं आप सबके प्यार के आगे मजबूर हूं, है ना, I am helpless in front of your love and support, और आप मजबूर हैं, है ना, मेरे प्यार की वजह से, तो लाइक कर दीजिए बिना कहे। ओके, चलिए, हम जंगल में थे। अब आप जगह की बात कर रहे हैं कि आप कौन सी जगह पर थे, ठीक है, हम जंगल में थे भाई, we were in the forest, जंगल यानी कि फॉरेस्ट। और अब आपके लिए फिर से सवाल है कि हम स्टेशन पर थे, इसमें हल्का सा ट्विस्ट है, मैं देखना चाहता हूं आप प्रेपोजिशन क्या लगाएंगे, ठीक है। हम स्टेशन पर थे, जल्दी बताओ, बताना पड़ता है ना कई बार कि हम स्टेशन पर थे, हम बस स्टैंड पे थे, कहां थे कहां नहीं थे, जल्दी से बताओ इसकी ट्रांसलेशन क्या होगी कि हम स्टेशन पर थे। बहुत बढ़िया, हाँ हाँ, अरे वाह, very good, crazy life mister Shambhu, बहुत सही जा रहे हैं। साजिद बिहार से, thank you, thank you dear. Rajasthan से, अरे वाह, no I am single boy, अरे वाह, ऐसे तो हम भी सिंगल हैं भाई, हाँ? मन में तो सभी सिंगल हैं। हम स्टेशन पर थे, वी व, हम थे, यानी कहां थे? स्टेशन पर। दोस्तों अब जब आप स्टेशन की कभी बात करते हो, अनलेस आप किसी प्लेटफॉर्म पर नहीं हो, रेलवे स्टेशन पर, आप हमेशा क्या कहेंगे? We were at the station, we were at the station, ठीक है, याद रहेगा। अब चलते हैं आगे।
है ना? मजा आ रहा है सबको? अरे मजा आ रहा है कि नहीं भाई? बिना मजे के English सीखने का क्या फायदा? मजे हर चीज में जरूरी है जिंदगी में। अब हम बात करते हैं तीसरे लोगों की जो एक से ज्यादा हैं, उनको हम कहते हैं वे लोग या वे, उसका English बनता है दे, ठीक है। और क्योंकि वो एक से ज्यादा हैं तो उसके लिए बनेगा थे, यानी वो बीते हुए समय में कुछ थे, कुछ कर रहे थे या जो भी थे, हम उसके लिए थे यूज करेंगे। और English में उसके लिए हमारा कॉम्बिनेशन बनता है व के साथ। तो वॉज और वर किस किस के साथ लगेगा, आज इस वीडियो में हमेशा के लिए क्लैरिटी आपको आ जाएगी, ठीक है। तो वे क्या थे? वो डैश थे भाई। अब डैश हम भरेंगे, English बन जाएगी दे वर डैश, ठीक है। जैसे वे किसान थे, किसान की English होती है फार्मर, तो दे वर फार्मर्स, क्योंकि एक से ज्यादा हैं तो ये क्या आएगा दोस्तों, ये प्लूरल ही तो आएगा ना, फिर एक से ज्यादा हो गए बहुवचन तो प्लूरल आ जाता है, ठीक है। याद रहेंगी ये चीजें, वेरी गुड। अब वे मेरे माता पिता थे, आप बताओ क्या बनेगा जल्दी से। माता पिता को पता है ना क्या बोलेंगे English में, जल्दी बना दो, मजा आना चाहिए। अरे वाह, इतना ही जल्दी लाइक्स बढ़ा दिया आप लोगों ने। Thank you everyone, thanks for your likes, love, support, care, blessings, wishes. मैं I have no words. जल्दी से बताओ बताओ। वेरी गुड, अरे वाह, शाबाश मेरे चीते। वे मेरे माता पिता थे, वे यानी कि दे थे, एक से ज्यादा थे तो दे वर क्या थे, मेरे माता पिता थे, यानी कि my parents. तो दोस्तों यहां बात तो हो गई माता पिता की, लेकिन अगर मैं बात करूं, आपको कहना हो भाई बहन, भाई बहन को हम क्या वर्ड यूज करेंगे English में, जल्दी बताओ। भाई बहन के लिए English में क्या वर्ड यूज करते हैं, जल्दी बताइए। सगे भाई बहन की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, चचेरे या ममेरे या फुफेरे की नहीं बात कर रहा, उसको कजन बोलते हैं, है ना। यहां बताओ इन्हें क्या बोलेंगे, भाई बहन को English में हम क्या बोलते हैं। जैसे माता पिता के लिए एक वर्ड है English में पेरेंट्स, ऐसे ही भाई बहन के लिए भी English में एक ही वर्ड है। बताओ जल्दी से। वेरी गुड, वेरी गुड, कोशिश तो करो। हाँ देखा, अरे वाह। अब अगर आप लोग चैट बॉक्स में देखेंगे तो जो भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने सही जवाब दिया है, ये हर रोज यानी कि जब भी मेरी लाइव क्लास होती है ये लोग जरूर आते हैं, और इन्हीं लोगों की वजह से मुझे पढ़ना, पढ़ना, पढ़ाई दिखाने में यानी आप सबको पढ़ाने में बड़ा मजा आता है। शब्द भी ऊपर नीचे हो जाते हैं जब प्यार बहुत अंदर से फूट फूट के आता है। भाई बहन को English में हम बोलते हैं सिबलिंग्स।
क्या बोलेंगे दोस्तों? सिबलिंग्स। और अगर चचेरा भाई, ममेरा भाई, ऐसे आप भाई की बात करते हैं जो रिश्ते में आपके भाई या बहन लगते हो, उन्हें क्या बोलेंगे? उन्हें बोलेंगे कजन। लेकिन दोस्तों मैंने देखा है बहुत से बच्चे क्या करेंगे, वो ये बोलते हैं कि वो मेरी कजन सिस्टर है, वो मेरा कजन ब्रदर है। मेरे प्यारे साथियों, आज के बाद आप लोग ये गलती कभी मत करना, क्योंकि कजन सिस्टर कुछ होता ही नहीं है, कजन ब्रदर कुछ होता ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये कजन रहेगा, सिस्टर या ब्रदर कभी भी नहीं आएगा। याद रहेंगी ये चीजें, याद रहेंगी। और कुछ नया सीखा हो तो एक बार लाइक कर दो यार, कुछ नया सीखा है ना, लाइक कर दो जल्दी से, मजा आना चाहिए, ठीक है। अब देखो, वे मेरे पड़ोस में थे, वो मेरे पड़ोस में थे। पड़ोस की English क्या होती है? अगर किसी ने देखा नहीं है, बताओ जल्दी से, सोच के देखो क्या होती है पड़ोस की English. समझ में आ गया है ना? चलिए, तो वे मेरे पड़ोस में थे, they were in my neighbourhood. दोस्तों पड़ोस को बोलते हैं नेबरहुड और पड़ोसी को बोलते हैं नेबर। याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जो डेली लाइफ में आपको बहुत काम आने वाले हैं, इनको कभी मत भूल जाना। समझ आ रहा है? इनको कभी मत भूल जाना, ये डेली यूज के वर्ड्स हैं। जो आपका पड़ोस होता है उसे बोला जाता है नेबरहुड। क्या बोलोगे? नेबरहुड। जैसे रॉबिन हुड होता है ना, जो चोरों का राजा, जो अमीरों को लूट के गरीबों को दे देता है, रॉबिन हुड। तो जो हुड है वो आप यहां पर लगाइएगा पड़ोस के लिए। पड़ोस होता है नेबरहुड, पड़ोसी होता है नेबर, पड़ोसी होता है नेबर, याद रखिएगा। चलिए, और वे बैंक में थे, वे बैंक में थे। जब आपने कॉल किया, कोई काम था, तो वो बैंक में थे। जल्दी बताइए क्या बनेगा इसका। सुनील कह रहे हैं पीडीएफ कहां मिलेगी? भाई मेरे Telegram Channel पर मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, टेंशन ना, ना ले, टेंशन ना ले, सब कुछ मिल जाएगा। तो वे बैंक में थे, they were, they were in the bank. लुटेरे नहीं होने चाहिए कि वो बैंक में थे, लूट रहे थे उस टाइम पे, है ना। चलिए अब करते हैं ये वाला, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग है मेरा। ये इंटरेस्टिंग क्यों है दोस्तों? जो एक ऐसा हमारे पास सब्जेक्ट है, अगर आपको कोई और सब्जेक्ट मिल ही नहीं रहा English में, आपको ये नहीं पता कि वो लड़का है या लड़की है, तो क्या सब्जेक्ट लगाओगे? आप लगाओगे इट। क्या लगाओगे? इट लगाओगे। और उसको हम कह देते हैं ये या यह। तो यह और ये के लिए English में यूज होता है इट। जो नॉन लिविंग हो टाइम बताने के लिए, मौसम का हाल बताने के लिए, हवा कैसी चल रही है ये बताने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं इट का। और इट क्या है? सिंगुलर है, यानी एक की बात करेगा तो पास्ट में हमारे पास क्या आएगा? वॉज आएगा, सिंगुलर के लिए, एक के लिए, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन बन जाएगा इट वॉज कि यह या ये डैश था। देखो जहां कोई भी सब्जेक्ट गिवन ना हो तो वहां हम इट का इस्तेमाल करेंगे। एग्जाम्पल मैंने दे दिया, ठीक है, हवा पानी की बात करने के लिए, मौसम के लिए या समय बताने के लिए। तो ये सेंटेंस हमारे बनेंगे it was dash, it was dash. जैसे ये कुछ नहीं था, आप कहते हैं कि जो अब तक तुमने देखा ये तो कुछ नहीं था, ये तो सिर्फ शुरुआत है, आगे आगे देखो होता है क्या, ठीक है। तो आप कहना चाह रहे हो ये तो कुछ भी नहीं था, it was nothing, it was nothing, ठीक है। वो कहता है ना पुष्पा मूवी में, झुकेगा नहीं, ठीक है, तो ये वही वाला है, इट वाज नथिंग कि ये तो कुछ भी नहीं था, ये मजाकिया नहीं था। ये मैं चाहता हूं आप बनाएं, ये मैं चाहता हूं आप बनाएं, मजाकिया नहीं था। कई बार कई लोग कोशिश करते हैं जोक मारने की, मजाक उड़ाने की, लेकिन सामने वाला कहता है हंसी नहीं आई, ये बिल्कुल भी मजाकिया नहीं था। तो बताइए इसकी English क्या बनेगी, बताइए क्या बनेगी इसकी English, बताओ बताओ। बहुत सही, बहुत सही। प्रभा कुमारी, प्रीति, कविता, आदित्य, क्रेजी लाइफ, मामा, दिव्यांशु कुमार, पूजा, श्रेयांश, जारा खान, आदित्य, शिल्पा, अभिलेश, दिनेश, बहुत सही, बहुत सही दोस्तों। ये मजाकिया नहीं था, यानी कि कुछ मजाक वाला इसमें नहीं था। तो आप क्या कहते हो? देखो मजाक है, मेल या फीमेल नहीं है, तो सब्जेक्ट आपके पास है नहीं, क्या लगाओगे? इट लगाओगे भाई। इट वॉज, क्या नहीं था? इट वाज नॉट, यानी मजाकिया, इट वाज नॉट फनी। तो अगर आपका कोई मजाक उड़ाता है और आप उसको कहना चाहते हो कि भैया ये जो मजाक तुम कर रहे हो ये बिल्कुल भी सही नहीं है, आप कह सकते हो it was not funny at all. Okay, कल सर्दी थी, अब सर्दियों का मौसम चल रहा है तो आप कहते होगे ना यार कल ज्यादा सर्दी थी, सिंपल कहो कल सर्दी थी, इट वाज कोल्ड यस्टरडे, कल सर्दी थी, इट वाज कोल्ड यस्टरडे। और कल बहुत सुहावना दिन था, ये आप बताएंगे। सुहावने दिन की English क्या होती है, जल्दी से बताओ, मजा आना चाहिए। कल बहुत सुहावना दिन था, है ना, कल बहुत सुहावना दिन था। और अब हम क्विज करने वाले हैं, ये लास्ट है हमारा, इसके बाद क्विज पे आ जाएंगे, ठीक है। बताओ जल्दी से क्या होगा। मैं कैसा लग रहा हूं आज?
ठीक है, हिसाब किताब। कई बार पता नहीं चलता, जल्दी जल्दी में भाग के जो भी सामने दिखता है वो पहन के आ जाते हैं ऐसी, है ना। चलिए बताओ बताओ। ओके, हाँ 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 हाँ, वंडरफुल नहीं होता यार, वंडरफुल नहीं होता। किसी सुहावने दिन की बात करते हैं तो उसके लिए होता है प्लेजेंट। क्या होगा? प्लेजेंट। नया वर्ड है, अच्छा लगा सीख के, लाइक दबा दो बिना कहे। तो कल बहुत सुहावना दिन था, it was, it was a pleasant day. कब? Yesterday. It was a pleasant day yesterday, कि कल बहुत ही सुहावना दिन था, मौसम है सुहाना। ओके, चलिए अब आ गए हम अपने चोड़ में कि हमने सब कुछ कर लिया, ठीक है। अब हम करेंगे ट्रांसलेशन। क्या करेंगे? ट्रांसलेशन करेंगे बढ़िया वाली। तो आप सब करेंगे अब जल्दी से दनादन ट्रांसलेशन। और ट्रांसलेशन करने से पहले मैं एक दिन आने वाले दिन के लिए आपसे बात करना चाहूँगा कि कल को तो हम बोलेंगे टुमारो, ठीक है, और परसों को क्या बोलेंगे? जल्दी जल्दी बताओ यार, मजा आना चाहिए। परसों को English में क्या बोलेंगे? आने वाले परसों को, कल के बाद वाला दिन English में क्या बोलेंगे? जल्दी से बताओ मुझे, मजा आना चाहिए। हम्म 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 हाँ हाँ, देख रहा हूं, देख रहा हूं, देख रहा हूं, आप बड़ी संख्या में जुड़े हुए हैं। ए दिल संभल जा जरा, संभाल के रखे हुए हूं भाई, ठीक है। आज हमारा अब तक का रिकॉर्ड बना है ये, इतने सारे व्यूअर्स का प्यार मिल रहा है, तो नतमस्तक हूं, हाथ जोड़ के आप सबका अभिवादन करता हूं मैं। बताइए यहाँ पर क्या होगा? मैं इसीलिए बीच-बीच में कोशिश करता रहता हूं कि जितना हो सके आपको सिखा दूं, एक ही वीडियो में जितना सिखाया जा सके, ठीक है। तो परसों को हम क्या बोलेंगे? देखो, जितने भी मेरे पुराने स्टूडेंट हैं उन्होंने जवाब सही दिया है। ये क्रेजी लाइफ देख लो भाई, मेंबर है चैनल का, भाई ने सही जवाब दिया क्योंकि ये फॉलो करते हैं। तो मैं इसीलिए कहता हूं किसी एक टीचर को फॉलो करो ना, दिल से करो यार, शिद्दत से करो, ठीक है। तो परसों यानी कि ओवर मोरो, ओवर मोरो, क्या बोलेंगे? ओवर मोरो। आप इसको वैसे डे आफ्टर टुमारो भी बोलते हैं, लेकिन दोस्तों ये मतलब सही तरीका है नहीं, क्योंकि हमें हमेशा English में क्या होता है, वन वर्ड में बताना ही पड़ती हैं चीजें। परसों को हम वन वर्ड में क्यों नहीं बता सकते, अब हम बता सकते हैं। परसों को हम कहेंगे ओवर मोरो, यानी आने वाला परसों। क्लियर है? मजा आ रहा है? अरे लाइक कर दो ना, लाइक करो, दोनों हाथों से लाइक कर दो, ठीक है। अब चलो करते हैं ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन करेंगे भाई, अब दनादन करती हुई ट्रांसलेशन करते हैं। कल गर्मी थी, बताइए क्या बनेगा? ट्रांसलेशन करेंगे, कल गर्मी थी, और मैंने कहा मौसम के लिए हम क्या सब्जेक्ट यूज करेंगे, इट का यूज करेंगे। तो कल गर्मी थी, it was hot yesterday, it was hot yesterday. और अगर मैं कहूँ परसों गर्मी थी, it was hot air yesterday. सीख लिया ना अब तो, बहुत अच्छे। चलिए अब बताइए, हम पिछले साल शिमला थे, हम पिछले साल शिमला थे। दोस्तों ये जब पूरा हो जाएगा ना, मैं चाहूँगा आप सभी बिल्कुल ईमानदारी से दस में से कितने मार्क्स आप लोगों के आए हैं मुझे बताना जरूर, मैं देखना चाहूँगा सीरियसली, नाम लूँगा मैं जितने मुझसे लिए जाएँगे, ठीक है। हम पिछले साल शिमला थे, वी वर इन शिमला, कब? पिछले साल भाई, लास्ट ईयर, लास्ट ईयर, ठीक है। और मैं कमरे में था जब बम फटा, मैं कमरे में था, ठीक है। बताओ इसका क्या बनेगा? सर आपका पेड कोर्स मिलता है क्या? मिलता है भाई, ले लो ना। मैं तो कह रहा हूँ कि आओ मेरी एप्लीकेशन डाउनलोड करो, Google play store पे English Lovers है, और वहाँ से zero level to hero level में आप मेरे साथ जुड़ जाओ, है ना। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो मैं कमरे में था, I was, कहां? कमरे में भाई, I was in the room. अब आप मेरे अच्छे दोस्त थे, आप मेरे अच्छे दोस्त थे, लेकिन आप सब तो मेरे अच्छे दोस्त हो, ठीक है। आप सबने जितना मेरा साथ दिया है, शायद रियलिटी में मेरे जो दोस्त मैंने कभी कहा होगा किसी को, उसने भी कभी साथ नहीं दिया होगा, ठीक है। और वही कहते हैं ना, आ, रिश्ते जो हैं वो दिल से जुड़े तभी वो रिश्ते बनते हैं, बाकी तो सब क्या होते हैं, नाम नाम के रिश्ते होते हैं, है ना। आप मेरे अच्छे दोस्त थे, बताओ।
You were, yes very good, you were my good friend. और आप अगर कहना चाहो आप मेरे बहुत खास मित्र थे, you are my best friend, ठीक है। चलिए, तुम दस साल के थे। कोई भी आ जाता है घर पे, कहता है ना कि बेटे मेरे को पहचाना, मैं आया करता था जब तुम छोटे थे, जब तुम दस साल के थे, तो बताओ क्या बनेगा इसका। हिंदी मीडियम से English मीडियम पढ़ना है, मैं वही तो पढ़ा रहा हूं भाई मेरे। सैमुअल पॉल, बस दो मिनट बाद मैं पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा, दो मिनट मेरे साथ और जुड़े रहो, बस ये समझ लो। वेरी गुड। You were, कि तुम थे, क्या थे भैया? दस साल के, यानी कि टेन इयर्स ओल्ड, ठीक है। अगर मैं अपनी उम्र बताता हूं कि मैं तीस साल का हूं, मैं कहूंगा I am thirty years old. मैं दस साल का हूं, I am ten years old, ऐसे अपनी उम्र बतानी है, ठीक है। हम दोषी नहीं थे, दोषी नहीं थे, ये मजा आएगा सुनने में, मजा आएगा। जल्दी बताओ, इससे रिलेटेड मैं एक और वर्ड बताऊंगा आपको, ठीक है। दोषी हो गया, एक होता है अपराधी, एक होता है अपराधी, ठीक है। जल्दी बताओ क्या बनेगा। Very good Sangeeta Yadav, great, बहुत बढ़िया। तो जितने भी पुराने हैं ना लोग, ये जितने भी पुराने स्टूडेंट हैं, जब वो ऐसे बार-बार मेरे साथ जुड़ के क्लासेस में प्रैक्टिस करते हैं तो आप खुद सोचो क्या वो अच्छी English नहीं बोल पाएंगे? बिल्कुल बोल पाएंगे भाई। प्रैक्टिस मेक्स वन परफेक्ट। तो जितनी ज्यादा आप मेरी क्लासेस अटेंड कीजिएगा, प्रैक्टिस मेरे साथ-साथ करते रहिएगा, English क्या बड़ी चीज है भाई, आई जाएगी झक मार के एक दिन तो, ठीक है। बहुत बढ़िया। चलिए, तो हम दोषी नहीं थे, we were not guilty, guilty, ठीक है। अब अदालत में कई बार कहते हैं ना कि क्या तुम अपने आप को दोषी मानते हो, डू यू प्लीड गिल्टी, तो वो क्या कहता है, गिल्टी या नॉट गिल्टी। ये चलता है दोस्तों कोर्ट में, ध्यान से। अपराधी, अपराधी की English क्या होती है? जिसने कोई काम किया हो अपराध वाला, उसे हम English में क्या बोलेंगे? उसे हम बोलते हैं कल्प्रिट, कल्प्रिट, ठीक है। नया वर्ड अगर सीखा है तो क्या करना है, लाइक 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 करते जाओ, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो अब है ये अकेला नहीं था, ये अकेला नहीं था, जल्दी से बताओ इसकी क्या बनेगी।
अक्यूज्ड होता है जिस पर दोष लगाया जाता है, ठीक है। विक्टिम होता है जो कि भुक्त भोगी होता है, ठीक है। क्रिमिनल होता है जो संगीन अपराध जिसने किया हो, क्राइम जिसने किया हो ना, उसे हम क्रिमिनल बोलते हैं, ठीक है। वेरी गुड। तो वह अपराधी ये अकेला नहीं था, he was not alone, he was not alone. और आप मेरे दुश्मन थे, पहले दोस्त फिर कहता है आप मेरे दुश्मन भी थे। जल्दी बताइए क्या बनेगा इसका, बताओ बताओ जल्दी से। और जो भी अभी आए हुए हैं जिन्होंने अब तक लाइक नहीं किया है, भाई आपका जमीर आपको अंदर से क्या बोल रहा है, पुकार रहा होगा कि सर की वीडियो को लाइक कर दो और शेयर भी करो अपने दोस्तों के साथ, उन्हें भी ये चीजें आनी चाहिए, ठीक है। तो आप मेरे दुश्मन थे, यू व आप थे, क्या थे? मेरे दुश्मन, यानी कि my enemy, you were my enemy. Next, तुम मेरे लिए अजनबी थे, तुम मेरे लिए अजनबी थे। अजनबी की English क्या होगी? स्पेलिंग मिस्टेक्स के लिए गुलाम भाई ऑलरेडी चैनल पे वीडियो है, स्पेलिंग मिस्टेक्स लिख के यूट्यूब सर्च पे English Lovers लिख दो, पक्का मेरी वीडियो आ जाएगी। बहुत पसंद की जा रही है, लास्ट मंथ ही मैंने अपलोड की है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो तुम मेरे लिए अजनबी थे, तुम थे यानी कि यू वर क्या, अजनबी यानी कि you are a stranger. किसके लिए? मेरे लिए। इसमें हम लगाते हैं टू, कि मुझे तुम क्या थे, मेरे लिए तो तुम एक अजनबी थे, है ना, you are a stranger to me. और मैं सोया हुआ था, आ गया ना वापस घूम के, so what goes around comes around, है ना। तो अगर आपने सीख लिया था जो मैंने फर्स्ट स्लाइड में बताया था, अब आप समझ गए कि इसका जवाब क्या होना चाहिए। मैं सोया हुआ था, जल्दी से बताओ क्या कहना चाहोगे आप। वेरी गुड, क्रेजी लाइफ ने पकड़ लिया है, ऐसे ऐसे मेरे को चाहिए। दिव्यांशु कुमार वेरी गुड, ठीक है, बड़े सही हैं। पिंकिया, ठीक है, जैम, बहुत बढ़िया। तो मैं सोया हुआ था, I was asleep. और मैंने बताया था फर्स्ट स्लाइड में, जो नए आए हैं उनके लिए दोबारा बता देता हूं कि मैं जगा हुआ था, I was awake.
I was awake, awake यानी कि जगा हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो अब जल्दी से ईमानदारी से ये बता दो, दस में से दस किसके आए हैं, बताओ जल्दी से, फिर आपको एक न्यूज देता हूँ बढ़िया वाली। बताओ बताओ, दस में से दस किसके आए हैं जल्दी से। और आज आपने कुछ इंटरेस्टिंग सीखा हो, टाइम का पता ही नहीं चला कि कब लगभग 45 मिनट्स हो चुके हैं हमें। तो इतना मजेदार अगर आपने कुछ चीज सीखी है पहली बार तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो भाई सब्सक्राइब तो कर ही दो, है ना। चलिए बहुत अच्छा, कहाँ गया मेरा, ये रहा, इसको पकड़ के लाना पड़ता है, ये भाग रहा है, भागने नहीं दूँगा भाई, मास्टर हूँ, कान पकड़ के वापस ले आऊँगा। ठीक है, तो मैं यही कहना चाहता हूँ इस खिले हुए चेहरे के साथ कि please like share and subscribe. अब, अब जो लोग पूछ रहे थे उनके लिए मैं ये इंफॉर्मेशन ले आता हूँ कि भैया सभी के सभी मेरे इंस्टाग्राम पर आ जाओ यार, है ना। और मुझे पर्सनल मैसेज अगर किसी को करना हो, कोई मुझसे क्वेरी पूछनी हो, तो मेरे इंस्टाग्राम जिसका English Lovers नंबर वन है, ठीक है, क्या है, English Lovers नंबर वन, ठीक है, ये मेरा इंस्टा का हैंडल है, ये फोटो आपको मिलेगी। वन लाख फॉलोअर हैं, इसको दो लाख तीन लाख बढ़ाओ यार जल्दी से। आप लोगों की पावर होनी चाहिए ऐसी हाथ में कि उड़ा के रख देंगे सब कुछ, कर हर मैदान फतेह, है ना। पुष्पा नाम सम, सुन के फ्लावर समझी गया, फायर है मैं, तो यहाँ पे भी आग लगाओ थोड़ी, आप सब अपने अंदर की फायर को जलाओ, ठीक है। और ये है दोस्तों मेरा टेलीग्राम का जो ग्रुप है, जो आज की ये जो पीडीएफ, आज क्या मतलब जो भी आने वाली आगे की भी पीडीएफ जो है, जो भी क्लास में करता हूँ यूट्यूब पे, उसकी पीडीएफ आपको मिलेगी ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, ठीक है। कोर्स भी फ्री दे रहा हूँ और पीडीएफ भी। फिर भी क्या इंस्टाग्राम पे लाइक नहीं करोगे क्या, फॉलो नहीं करोगे? कर दे यार, है ना, कर दोगे पक्का पता है। चलिए, तो जैसे आप देख सकते हैं कल जो क्लास थी परसों, तो थर्ड क्लास आप देख सकते हैं, तो आपको क्लास भी मिल जाएँगी यहाँ पे, समझ रहे हो। तो आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा इधर उधर यूट्यूब पे, तो आप सीधा यहाँ पे क्लास भी देख सकते हो और आप उसकी पीडीएफ भी साथ में देख सकते हो। क्लियर है? तो ये मेरा English Lovers नाम से साठ हजार के आसपास ना फॉलोअर हैं टेलीग्राम पे, इस ग्रुप में जुड़ जाओ। और last but not the least, this is my application English Lovers नाम से Google play store पे आप डाउनलोड करोगे तो यही फोटो के साथ, सेम फोटो के साथ English Lovers ऐप। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये वाली, 4.9 स्टार दिए हैं आप जैसे बाकी साथियों ने जब मैंने उनको live classes में पढ़ाया है, ठीक है। live classes में जिसने भी मुझसे पढ़ा है ना एप्लीकेशन पे, उनके रिव्यूज आप यहाँ पे देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं रिव्यूज बकायदा जाके, ताकि आपको पता चले कैसा मैं पढ़ाता हूं मेरी एप्लीकेशन पे, ठीक है। जूम क्लास भी होते हैं, यहां तो मैं आप लोगों को देख नहीं पाता, जूम क्लास पे फेस टू फेस देखने का भी अलग ही मजा आता है बात करने का। तो दोस्तों इसमें एक कोर्स है ट्रिपल नाइन का, वन ईयर वैलिडिटी के साथ। क्या है? वन ईयर वैलिडिटी के साथ, और जिसमें क्या है 85 रिकॉर्डेड क्लासेस आप लोगों को मिल रही हैं, ठीक है, और सभी क्लासेस के पीडीएफ आपको मिलेंगे, है ना, और कम से कम 6000 डेली यूज के सेंटेंसेस हैं, ठीक है, और कम से कम हजार मोस्ट कॉमन वर्ड्स हैं। मतलब ये पीडीएफ बता रहा हूं किस किस चीजों की हैं, मोस्ट कॉमन वर्ड्स हैं, और 500 वर्ब्स हैं, 500 वर्ड मीनिंग है, ठीक है, और ये भी एग्जाम्पल के साथ। और सबसे खास बात, इस पूरे एक साल में अगर कोई भी live classes, अगर लाइव बैच चलता है, ठीक है, तो वो इस बैच के साथ बिल्कुल आप लोगों को फ्री दिया जाएगा। क्लियर है? तो ये सभी पीडीएफ तो हैं ही, और 85 रिकॉर्डेड क्लास उनकी पीडीएफ के साथ, और जो भी लाइव बैच चलेगा इस एप्लीकेशन पे आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। और बताइए दोस्तों, एंकरिंग, एंकरिंग कैसे करेंगे? मेरी सारी वीडियोस देख लो एक बार, कोर्स कर लो अच्छे से, छोटे छोटे सेंटेंसेस बनाओ, है ना, और एंकरिंग की प्रैक्टिस करो। टाइम क्या है इस बैच के? डिफेंस लवर टाइम है नौ बजे, ठीक है, हम नौ बजे आते हैं यूट्यूब पे। ओके एवरीवन, तो मुझे उम्मीद है आप सबको आज की क्लास पसंद आई होगी, और उम्मीद है मैं आपके जीवन में ज्ञान की थोड़ी सी रोशनी लेकर आ पाया हूं। तो ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहें, लाइक करते रहें, मेरी वीडियोस को देखें, समझें, और अगर कोई परेशानी आती है तो मेरे इंस्टाग्राम पर आकर मुझे कमेंट करके जरूर पूछिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा आप सभी के सवालों के जवाब देने की। तो मिलता हूं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, यानी कि मंडे को। तब तक के लिए bye bye, take care, good night, sleep tight, sweet dreams and keep learning. Bye, love you all.